नमस्कार मेरे प्यारे भाईयों, मेरी प्यारी बहनों, स्वागत है आपका कोचिंग हपस में, मैं हूँ आपका होस्ट ललित और आज की इस वीडियो में मैं आप लोग को बताऊंगा, कि अपनी होस्टिंग के अंदर आप सी पैनल की मदद से कैसे वर्टप्रेस को इंस्टॉल कर सकते हैं और जो ये वीडियो में मैं बना रहा हूँ, ये दो कैटेकरी के अंदर जो लोग आते हैं, उन लोग के लिए फाइदे मन हैं, सबसे पहले कि जितने भी नए ब्लॉगर हैं, जिन लोगोंने नया होस्टिंग डोमेन ले रखाये, तो उनको आइडिया होना चाहिए कि कैसे इंस्टॉल किया रहता है वर्टप्रेस को और दूसरे, जितने भी इस तरह का काम करते हैं, जो लोग इस तरह की चीज़ें करते हैं, तो उनको भी आइडिया होना चाहिए, क्लाइन की कभी रिक्वार्मेंट आती है, कि फ्रेस इंस्टॉलेशन उनको चाहिए होती है तो उसके लिए ये वीडियो मैं आप लोग के लिए बना रहा हूँ, तो सबसे पहले बिना देर किये मैं अपनी वीडियो पर जाऊंगा, लेकिन एक छोटी सी चीज़े मैं आपसे कहना चाहता हूँ, जितने भी लोग नए हैं, वो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, त आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, अगर करना चाहें तो तो अब सबसे पहले, सबसे पहले जो भी आपकी होस्टिंग है, चाहे होस्ट गेटर हो, चाहे आपका गोडइडी हो या कुछ भी हो, उसके सी पैनल में आप लोगों ने जाना है, और सी पैनल में सबसे लास्ट में तो इस तरह का एक कोई आइकन दिखाई देगा, एक menu option दिखाई देगा, web applications नाम से, अब layout आपके c-panel का कुछ भी हो सकता है, ऐसा मैं सोचना कि यह layout जो मेरा दिख रहा है, आपके उसमें नहीं आया इस तरीके से, तो आप नहीं कर सकते हैं, दिक्कत आएगी, कुछ भी हो आ और रहा है, तो आपने इस पे klik करना है, WordPress पे, ठीक है, तो जैसी आपने klik किया, तो आपके सामने एक window आजाएगी, installation नाम से, और यहाँ पर right side पे, एक option आजाने आ रहा है, install this application, तो आपने इस पे klik करना है, install this application पे, जैसे यह आप klik करेंगे तो आपके सामने एक наверное window आए हैं जो यह starting का आपको दिखाई दे रहा है एक domain और एक directory अब होता क्या है कि जो domain है वो basically यह पूछ रहा है कि किस domain पे आप इसे install करना चाहते हैं अगर आप लोगों ने fresh domain लिया है कुछ भी नहीं किया है तो by default आप अपने domain को ही रहने देंगे ऐसे ही जो domain आ है और अगर आपके उसमें multiple domain है अगर आपकी डिलक्स होस्टिंग है जिसमें आप multiple domain को host कर सकते हैं तो उन में क्या होता है कि आपके सामने drop down menu आता है और सारे domain की list आती है कि कहां पर को आप WordPress install करना चाहते हूं तो सबसे पहला फिल्ड जो है domain तो आपने domain select करना है जहां पर install करना है और directory आपकी क्या है सबसे important है ठीक है यहां पर क्या होता है मैं एक साथ ही साथ आपको एक बहुत valuable information दे रहा हूं जो आपके काम आएगा कि पहले हम क्या करते थे जैसे मैं क्या करता था जब install करता था तो यह process में यहां पर को ऐसी select करा अपना domain और नीचे जाके मैंने install कर दिया और दिक्कत क्या होती थी कि मुझे दिखती नहीं थी website कि वो वर्डप्रेस कहां install हुई है यह होता है क्यों है क्यों कि आपका जो by default यहां पर directory में ब्लॉग लिखा हुआ रहा है इसका मतलब क्या है ध्यान से समझना यह second option में आपने क्या करना है वो मैं आप लोग को बता रहा हूं कि आपको अगर अपनी main directory main domain पर अगर install करना है तो आप इसे empty छोड़ोगे ठीक है और empty छोड़ने का मतलब क्या है कि आपका इस domain पर इंस्टॉल हो रहा है जो नीचे दिखाई दे रहा है अगर आपको अपने domain के अंदर एक सब डिरेक्टरी बना रहे हो आप को एक डिरेक्टरी और बनाते हो उसके अंदर इंस्टॉल करना है तो फिर यहाँ पर को आप उससे डिरेक्टरी को डिफाइंग करना होगा जैसे अभी मेरे यह वेब साइट जो है स्केम्टेल डौट कॉम नाम से वह आपको दिखा द अंदर इसी के अंदर एक डिरेक्टरी बनाऊंगा जो यूट्यूब फैमली नाम से में बना देता हूं ठीक है यूट्यूब फैमली नाम के अंदर इसके अंदर में इस्टॉल करूंगा वर्ट्प्रेस तो यह साइकेंड ऑप्सन जो है वह इसके लिए है यानि कि जब अगर आपको लगता है तो यहां पर मैं डाल दी तो अभी जो यह मेरा इंस्टॉल होगा वह इस डारेक्टरी के अंदर इस्टॉल होगा यूट्यूब फैमली के अंदर जो पूरा मेरा ओपन होगा मुझे यह पूरा यूरल डालना पड़ेगा तब मुझे दिखाई देग अपना इंस्टॉलेशन तो यहां पर मैं डाल दिया यूट्यूब फैमली उसके बाद नीचे जाते हैं यह एक क्विक इंस्टॉलेशन है इसमें आपको बहुत क्विक चीजें बता रहा हूं ज्यादा आपको इसमें वह करने की जरवत नहीं है ठीक है एड्मिन यूजर न में एक स्मॉल में एक नुमेरिक तो इस तरह का पास्वर्ड बना के डालिएगा उससे आपको फाइदा मिलेगा क्योंकि नॉर्मली बहुत सारे बंदें आपके आगे से स्लैस्ट डैबलूपी एड्मिन लागा के फिर एड्मिन वन टू ठीपोर ऐसे ट्राइग करते रहते तो कोई भी अगर आपका फिर हैक कर सकता है या फिर एकसेस कर सकता है तो यहाँ पर दो चीजों का यह आपने ध्यान अकना है एड्मिन और यह बाकि जो टाइटल और टैगलाइन है यह आपकी चेंज हो जाएगी अगर आप चेंज करेंगे तो पीछे से कस्टमाइज करके आप चेंज कर सकते तो अभी से ऐसी छोड़ते हैं और यहाँ पर कोई इंस्टॉल कर देते हैं ठीक है तो इंस्टॉलेशन के टाइम पर यहाँ पर प्रॉसेसिंग लिखा हुआ आ रहा है थोड़ा टाइम लहेगा तब तक का हम वेट करते हैं तो जैसे अभी आप देख र क्लिक करता हूं जैसी मैं इसमें क्लिक करूंगा तो मेरे सामने एक फ्रेस वर्ट्प्रेस की इंस्टॉलेशन हो चुकी है और जो यूरल है वह आप देख सकते हैं स्केम्टिल.com स्लेस यूट्यूब फैमली जो कि हमने डिरेक्ट्री डिफाइन करी थी कि इसके अंदर हमें इस्टॉलेशन चाहिए तो अब यहाँ पर यह हो गया है अब इसका डेवलूपी एड्मिन यहां से उपन कर लेते हैं इसी के आगे अगर मैं लिखूंगा डेवलूपी एड्मिन और एंटर करता हूं तो इसका बेकेंड जो लॉग इन है वो आ जाएगा यहाँ पर मैं पा मैंने यहाँ पर किया नो थैंक्स क्योंकि मैं मैंनुवली इससे इंस्टॉल करूंगा जो भी मुझे करना होगा इसके बार डेरेक्टली आपको डेश्बूर्ट पर भेज देगा यह आपके सामने एक फ्रेस डेश्बूर्ट आपके सामने खुलके आगे अब इस डेश्ब लेकिन मैं बता रहता हूं जो नए लोग होंगे कि अपिरेंस पर जाके मैं थीम में जाऊंगा अभी मेरे इसमें जो थीम चल ली है वो है 2019 ठीक है तो मैं यहाँ से क्या करता हूं एक नई थीम इंस्टॉल करता हूं तो यहाँ पर मैं गया add new पर मैंने क्लिक किया और add new पर क्लिक करने के बाद मेरे सामने यहाँ पर multiple themes आ रही है तो इसमें से आप लोग देख लेना जो आपको थीम सही लगती है से example के लिए मैं अभी कोई कोई भी एक थीम इसमें install कर लेता हूं जैसे यह आ रहा है तो इसे मैं install किया यहाँ पर installing लिखावा आ रहा है तो अब जैस यहाँ पर क्लिक किया activate वाले में तो यह यहाँ से activate कर देगा activate करने के बाद एक main चीज होती है कि appearance के अंदर जो यह option आता है appearance का इसमें customize नाम से एक option आता है इसमें आपने क्लिक करना है इस menu पर आपने क्लिक करना है और customize menu पर जाने के बाद आपके सामने एक नई window open होके इसके आगे मैं एक वीडियो बनाऊंगा जहाँ पर वो कुछ popular theme जो है जैसे newspaper है color mag है तो उन themes को कैसे आपने demo data के साथ import करना है कैसे आप उन पर customize करोगे तो वो सारी चीज़े मैं बताऊंगा उसके अलावा उसके अलावा मैं आप लोग को बताऊंगा कि जितने भी आप option देखते हो यह wordpress के अंदर जैसे post है page है menu कहां से create करना है right sidebar है उसमें कैसे आपने widgets को add करना है तो वो जितने भी main चीज़ें जो काम की है वो सारी मैं आपको बताऊंगा ताकि जो भी एक normal बंदा भी अगर कोई है तो वो अपनी website को सही तरीके से properly install कर सके और उसमें customization कर सक तो वो कुछ चीज़ें जो होंगी हो मैं आप लोग को बताऊंगा तो यही था यह पूरा वीडियो बने रहे है मेरे साथ तब तक के लिए खुश रहो आवाद रहो इधर रहो या गाजेबाद रहो